शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा है कि प्रदेश सरकार राज्य में तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देने पर इस साल तीन सौ इकसठ करोड़ रुपए खर्च कर रही है। रोहित ठाकुर जुब्बल में 10 करोड़ 44 लाख रुपए की लागत से निर्मित होने वाले आजीविका भवन के शिलान्यास के मौके पर बोल रहे थे। उन्होंने इस मौके पर कहा कि जुब्बल-नावर कोटखाई विधानसभा क्षेत्र में तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि आईटीआई जुब्बल, तकनीकी संस्थान प्रगति नगर और आईटीआई टिक्कर में आधुनिक ट्रेड द्वारा शुरू किए जाएंगे ताकि स्थानीय युवाओं को रोजगार और स्वरोजगार के साधन उपलब्ध करवाकर उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जा सके। शिक्षा मंत्री ने बाद में थाना पंचायत में उठाऊ पेयजल योजना का लोकार्पण भी किया और क्षेत्र में पेयजल व्यवस्था सुदृढ़ करने का आश्वासन दिया। उन्होंने कहा कि क्षेत्र में सड़क मार्गों को सुदृढ़ किया जाएगा ताकि किसानों को अपने उत्पाद मंडियों तक पहुंचाने में कोई असुविधा न हो। रोहित ठाकुर ने कहा कि प्रदेश सरकार बागवानों के कल्याण के लिए निरंतर प्रयास कर रही है और यूनिवर्सल कार्टन के माध्यम से लघु व सीमांत किसानों को राहत प्रदान की जाएगी। उन्होंने ये भी कहा कि जुब्बल कोटखाई क्षेत्र में पर्यटन की असीम संभावनाएं हैं और क्षेत्र को इस दृष्टि से विकसित किया जा रहा है।